Hey guys, this is your प्यारा सा channel Love You Chemistry and myself R K Rajput. So guys, uh, there is some problem with my mic and uh, my tripod. So आज मैं आपके साथ uh, ये वीडियो विद स्क्रीन रिकॉर्डिंग लेके आया हूँ। सो आज गाइस जैसे कि आपको पता है, आज हम आपके लिए फिफ्थ क्लास ऑफ बायो इनऑर्गेनिक लेके आए हैं। इससे पहले आप जो चार क्लासेस पढ़ चुके हो उनमें आपने सबसे पहली क्लास में कुछ बेसिक्स पढ़ा था और फिर आपने पोरफायरिन रिंग और उसकी प्रॉपर्टीज़ और oxygen storage system that is your myoglobin and उससे बाद में आपने ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़ा था, non heme oxygen transport system and heme oxygen transport system. Heme oxygen transport system में आपने हीमोग्लोबिन पढ़ा था, then उसके बाद में आपने नॉन हीम ट्रांसपोर्ट सिस्टम में हेमिरेथ्रिन एंड हेमिसाइनिन पढ़ा था, ठीक है ना। उससे बाद में आपने जो आपकी फोर्थ क्लास थी, फोर्थ क्लास में आपने फोर्थ क्लास में आपने फिर मेटलो एंजाइम्स पढ़े थे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ बचे हुए आपके मेटल एंजाइम्स। आपने छः मेटलो एंजाइम्स पढ़ लिए थे, उसके बाद में अब हम पढ़ते हैं seventh metalloenzyme that is your aldehyde oxygenase enzyme. Aldehyde oxygenase enzyme. देखो जैसे कि आपने जैंथिन में पढ़ा था, वहाँ पे आ, आपकी जो जैंथिन होता है वो दो, दो सब यूनिट से मिलके बना होता है और उसकी एक सब यूनिट में एक एमओ होता है, दो F E two S two होते हैं और एक एफ ए डी होता है। इसी टाइप से एल्डिहाइड ऑक्सीडेज एंजाइम में आपकी एक ही यूनिट होती है, लेकिन उस एक यूनिट में दो एम ओ होते हैं, चार F E two S two होते हैं और आपके टू एफ ए डी होते हैं। ओके, गॉट it? Okay. इससे बाद में अगर हम बात करें what is the use and the property of aldehyde oxygenase enzyme, तो जनरली ये करता क्या है, जब एल्डिहाइड का, एल्डिहाइड में मोस्टली आपका जो एसिटल्डिहाइड का एसिटिक एसिड में जो कन्वर्जन होता है ये उसे कैटलाइज करता है। Means it it catalyse the oxidation of acetaldehyde into acetic acid. Got it? Okay. इससे बाद में हम देखते हैं कि ये आपका it's catalyse the conversion of acetaldehyde into acetic acid. Okay, तो अब हम इसका यूज़ क्या है हमारी बॉडी में। देखो जैसे कि हम अल्कोहल का सेवन करते हैं, हम कौन सा अल्कोहल पीते हैं, हम इथाइल अल्कोहल का सेवन करते हैं। Okay, that is your C two H five O H. Okay, अब C two H five O H generally जब अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन करूँ, this is a primary alcohol, अगर मैं प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करूँगा तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो this is your C two H five O H, ये किसमें कन्वर्ट होगा, ये आपका C H three C H O में कन्वर्ट होगा, क्योंकि दो कार्बन है यहाँ पे, तो ये एसिटल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगर एसिटल्डिहाइड हमारी बॉडी में जनरेट हो रहा है, मीन्स मैं क्या पी रहा हूँ, अल्कोहल मैं सेवन कर रहा हूँ, अल्कोहल का सेवन करने से क्या बन रहा है, एसिटल्डिहाइड। और आपको अगर मैं बताऊँ जो एसिटल्डिहाइड होता है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है। तो अगर मेरी बॉडी में मैं अगर मेरी बॉडी में ये जनरेट होने लग रहा है तो वो हार्मफुल है। तो इसे डिग्रेडेट करने के लिए, इसे ख़त्म करने के लिए आपका जो एक एंजाइम होता है जो इस एल्डिहाइड का एसिटिक एसिड में कन्वर्जन को बहुत फास्ट कर देता है, that is your aldehyde oxygenase enzyme. Got it. और इससे बाद में जो एसिटिक एसिड बनेगा वो हमारे लिए हार्मफुल नहीं है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ये रहा, when, when ethanol is consumed, uh, in the initial metabolic product is extremely poisonous acetaldehyde. तो क्या बनाता है ये? एसिटल्डिहाइड बनाता है जो बहुत ज़्यादा पॉइजनस है, which is kept in low concentration by aldehyde. Oxy, uh, oxidase catalyse conversion to harmless acetic acid. जो आपका डी, जो आपका ये है एल्डिहाइड, ऑक्सीडेज, ऑक्सीडेज कैटलिस्ट, ये क्या करता है, कैटलाइज जो है ये क्या करता है, ये जो आपका एल्डिहाइड है उसका कन्वर्जन कर देता है एसिटिक एसिड में। किसका? एल्डिहाइड का कन्वर्जन किसमें कर देता है? एसिटिक एसिड में, जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल नहीं है। Got it? Okay okay. अब ऐसा हो सकता है कि कभी-कभी जो आपका एल्डिहाइड है उसकी कंसंट्रेशन हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, जिसमें आपका जो कैटलाइज है, जो, अ, एल्डिहाइड ऑक्सीडेज, ऑक्सीडेज कैटलाइज है वो काम करना बंद कर देता है। तो उस टाइम पे हम एक ड्रग यूज़ करते हैं, that is your antabuse drug. What? Antabuse drug. And the formula of antabuse drug is this. Got it? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है NET JRF के लिए, पूछा भी जा चुका है और आगे पूछ भी सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए इसे याद रखना, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है आपका टायरोसिनेज। ओके, सो क्या होता है tyrosinase? Tyrosinase is a copper containing protein. ये क्या होता है? कॉपर कंटेनिंग प्रोटीन होता है। आपने जनरली पढ़ा था जो मेटल एंजाइम होते हैं वो क्या होते हैं? मेटल कंटेनिंग प्रोटीन होते हैं। यहाँ पे जो मेटल है, जो आपकी एक्टिव साइट है वो क्या है? कॉपर है। ओके, इसका काम क्या होता है? ये आपका मोनोफिनॉल को, मोनोफिनॉल को किसमें कन्वर्ट करता है? बाईफिनॉल में कन्वर्ट करता है। Monophenol because here one O H is attached directly attached to benzene ring, so this is phenol, and, uh, because one O H, so this is monophenol, and here are two O H attached, so this is biphenol. So ये क्या करता है? मोनोफिनॉल को बाईफिनॉल में जो कन्वर्जन होता है उसे कैटलाइज करता है कौन? टायरोसिनेज। वेरी इंपॉर्टेंट, देख लेना। ओके, इस इसमें जो है जो कॉपर होते हैं उस कॉपर के चार सेंटर इसमें, अ, प्रेजेंट होते हैं, यानी कि कॉपर मेटल, इसमें कितने कॉपर मेटल प्रेजेंट होते हैं? चार कॉपर टू प्लस प्रेजेंट इसमें होते हैं एक यूनिट में। Okay, got it. It catalyse monophenol to diphenol. Okay, it involves, okay, next important point is it involves in the key step of skin pigment melanin formation. जो आपका स्किन पिगमेंट मेलानिन होता है उसके फॉर्मेशन में भी ये क्या होता है, आपका यूज होता है। Got it. सो ये था आपका टायरोसिनेज।
Next one, next one is most important your cytochrome P forty four fifty. Okay, this is P चार सौ पचास। सो साइटोक्रोम पी चार सौ पचास, वाई, क्यों हम इसका नाम साइटोक्रोम पी चार सौ पचास पड़ा? तो देखो जो ये कंपाउंड होता है उसके जो यूवी विजिबल में इधर आपका एब्जॉर्ब, एब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है ना, और इधर आपका लैम्डा होगा। इसका जो पीक आता है वो 450 नैनोमीटर पे आता है। कितने नैनोमीटर पे आता है? 450। इसलिए, और ये आपका बहुत ही स्पेसिफिक पीक, पीक है इसके, ओनली इसके लिए, तो इसलिए इसे क्या कहा जाता है? साइटोक्रोम पी चार सौ पचास कहा जाता है। अब इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं क्या होता है साइटोक्रोम पी चार सौ पचास का। तो इसमें आपका सेंटर में जो एक्टिव साइट पे होता है वो आयरन थर्ड होता है, थ्री पॉजिटिव होता है, और वो एक पोरपायरिन रिंग के से अटैच होता है। किससे अटैच होता है? पोरपायरिन रिंग से अटैच होता है। और उसका जो फिफ्थ पोजीशन है, देखो one two three four and जो फिफ्थ पोजीशन है वो सिस्टीन से जुड़ा होता है, और जो आपका सिक्स्थ पोजीशन है वो वाटर से जुड़ा होता है। जैसे कि मैंने मायोग्लोबिन में पढ़ा था, मायोग्लोबिन में क्या था आपका, या कैटलेज एंजाइम में पढ़ा था, पेरोक्सीडेज एंजाइम में, वहाँ पे मैंने क्या पढ़ा था, जो फिफ्थ पोजीशन है वो किससे जुड़ी थी, वो आपका वाटर से जुड़ी थी, और ये आपका हिस्टिडीन से जुड़ी थी। यहाँ पे जो सिक्स्थ पोजीशन है वो वाटर से जुड़ी है, और जो फिफ्थ पोजीशन है वो सिस्टीन से जुड़ी है। ओके, अब देखो जो इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल होता है पी चार साइटोक्रोम पी चार सौ पचास का, वो क्या है? देखो ये क्या करता है जनरली, ये आपका जो अगर कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है मेरे पास, या कार्बन कार्बन बॉन्ड है, या कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, तो ये क्या करता है, इन बॉन्ड में ऑक्सीजन का इंसर्शन कर देता है। क्या कर देता है? सॉरी, ऑक्सीजन का इंसर्शन कर देता है। फिर से देखो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ जो मेरा साइटोक्रोम पी चार सौ पचास है वो क्या करता है, कार्बन कार्बन बॉन्ड में और, और सॉरी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड में और कार्बन कार्बन बॉन्ड में ऑक्सीजन का इंसर्शन करता है, यानी कि उनका ऑक्सीडेशन कर देता है। और इंपॉर्टेंट क्यों है ये चीज़? ये चीज़ इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर मेरी बॉडी में कुछ ऐसी पेस्टिसाइड चला गया, जैसे कि कोई भी पेस्टिसाइड अगर मेरी बॉडी में चला गया, तो जो पेस्टिसाइड होता है वो कम्प्लीटली क्या होता है, वो कम्प्लीटली कार्बन कार्बन चेन से बना होता है, means that is completely non polar. Okay, so वो जो हमारी बॉडी में वाटर प्रेजेंट होता है वो उससे उसमें सोल्यूबल नहीं होता, तो इसलिए अगर मैं मेरे पास साइटोक्रोम पी चार सौ पचास है, वो क्या करेगा, कार्बन कार्बन बॉन्ड के बीच में ऑक्सीजन का इंसर्शन कर देगा, तो ये आपका पोलर कंपाउंड बन जाएगा, और पोलर कंपाउंड बनने के बाद में ये वाटर में सोल्यूबल हो जाएगा और फिर ये यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाएगा।
Okay, your next en-, uh, metalloenzyme is cytochrome C oxidase, and that, that is also most important, uh, metalloenzyme for the point of view of, uh, CSIR NET JRF. Okay, so what is C, cytochrome C oxidase? So the structure of this is, there are, uh, two metals present, one is iron and another one is copper. So, और कितने यहाँ पे दो कॉपर मिल पाए जाते हैं इसकी स्ट्रक्चर में, और दो ही, सॉरी, दो आयरन पाए जाते हैं और दो ही कॉपर आपके पाए जाते हैं। ओके, अब जो दो कॉपर होते हैं ये दोनों किस टाइप के होते हैं आपके हीम, हीम टाइप के, अ, आयरन होते हैं और इसमें दो कॉपर पाए जाते हैं। अब मैं उनका क्या नोटेशन, कुछ अलग-अलग दोनों का नोटेशन होता है वो आपको दिखा देता हूँ। देखो जनरली यहाँ पे दो आयरन जो होते हैं, एक आयरन जो होता है वो आपका हीम ए आयरन कहलाता है और दूसरा आयरन आपका हीम ए थ्री कहलाता है। और दो जो कॉपर होते हैं, एक कॉपर कॉपर ए होता है और एक कॉपर कॉपर बी होता है। अब हम इसका थोड़ा सा यूज़ देख लेते हैं, क्या यूज़ होता है आपका साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज का। सो ये जो ऑक्सीजन का, हाइड्रो, ऑक्सीजन का जो रिडक्शन होता है वाटर में, ये उसे क्या करता है, कैटलाइज करता है। So see this is your oxygen and this is your hydrogen. So addition of hydrogen is known as is known as reduction. So oxygen का यहाँ पे क्या हो रहा है, हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, तो ऑक्सीजन का रिडक्शन हो रहा है। फोर इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आके ऐड होंगे ना, इसलिए फोर इलेक्ट्रॉन है। So this is the reduction of O two in water. So ये क्या करता है, इस रिएक्शन को कैटलाइज करता है। कौन, cytochrome C oxidase. Got it, okay. अब देखो साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज में मैंने बताया दो आयरन प्रेजेंट होते हैं। कितने आयरन प्रेजेंट होते हैं, दो आयरन प्रेजेंट होते हैं, दोनों हीम की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। एक को मैं हीम ग्रुप ए कहता हूँ, एक को मैं हीम ग्रुप ए थ्री कहता हूँ। ऐसे ही दो कॉपर प्रेजेंट होते हैं, एक को मैं कॉपर ए कहता हूँ, एक को कॉपर बी कहता हूँ। अब यहाँ पे आपके जनरली दो पेयर बनते हैं। क्या बनते हैं, दो पेयर बनते हैं। एक तो, एक तो हीम ए और copper haem A and copper A का, और दूसरा heme B, sorry A three and copper B. So ये दो पेयर बनते हैं। इन दोनों के जो काम होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। यहाँ पे जो आपका पहला पेयर है उसका जो काम होता है वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र का काम होता है। किसका काम होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र का। मीन्स रिडक्शन में जो आपके इलेक्ट्रॉन चाहिए उस, उसमें जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र का काम होता है वो किसका होता है, फर्स्ट पेयर का होता है। That is your heme A and copper A. And जो दूसरा होता है आपका heme B, sorry A three and copper B, इसका जो काम होता है, इसका काम होता है reduction of O two. So ये दोनों पेयर्स का अलग अलग काम होता है। देखो यहाँ पे लिखा भी है one copper A and heme A that is called cytochrome A are involve in the transfer of electron. Means electron transfer जो प्रोसेस होती है उसमें कौन इन्वॉल्व होता है, एक तो आपका जो आपका कॉपर ए था और जो आपका हीम ए था वो वहाँ पे यूज होता है। मीन्स आपका जो साइटोक्रोम, अ, जो आपका साइटो ए है, और जो आपका साइटो बी है वो किस में यूज होता है वो देख लो। While reduction of O two to H two O, means जो आपका ओ टू से एच टू ओ जो रिडक्शन होता है, ओ टू से एच टू ओ जो रिडक्शन होता है उस, उसमें कौन यूज होता है, उसमें जो है आपका सेकंड पेयर यूज होता है। See the reduction of O2 to H2O is carried out by second heme, that is your cytochrome A3. This is the pair of copper B and heme A3 and cop-, C, copper B. The reduction of dioxygen with enzyme probably take place mm, through this bridge. Means जो आपका जो रिडक्शन होगा वो आपका इस ब्रिज से होगा। ये भी आप याद रखना, कभी-कभी वो क्वेश्चन पेपर में पूछ लेता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। इस क्वेश्चन से आप जो पीछे के आपने एंजाइम पढ़ते हैं, पढ़े हैं, उन्हें आप रिवाइज कर सकते हो। What is the question over here? So see, ये आपका मैचिंग का क्वेश्चन है। देखो फर्स्ट आप मैचिंग नहीं देखोगे, एक बार आपको बस इधर रिएक्शन देखना है, ठीक है। देखो अगर आप फर्स्ट रिएक्शन देख रहे हो तो इसमें एक कंपाउंड का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। कंपाउंड है ए एच टू, उसका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। देखो ए एच टू से ए बन रहा है ना, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हो रहा है, तो ऑक्सीडेशन हो रहा है with the help of H two O two. तो ऐसा कौन सा मेटलो एंजाइम था जो किसी कंपाउंड का ऑक्सीडेशन करता है with the help of H two O two, that is your peroxidase. Okay, क्या होता है, पेरोक्सीडेज। सेकंड वन, सेकंड में क्या हो रहा है, आपका जो एच टू ओ टू है यानी कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, उसका क्या हो रहा है, डिकम्पोजिशन हो रहा है in the, in O two and water, यानी कि ओ टू और वाटर में एच टू ओ टू का क्या हो रहा है, डिकम्पोजिशन हो रहा है। इसे कैटलाइज कौन करता था, ये आपने पढ़ा है, वो था आपका कैटलेज ऑक्सीडेज। वेयर is, हाँ, so this is your catalase enzyme. Okay, next is your R C H two O H. ये तो आज आ, आपने आज ही पढ़ा है। ये क्या है आपका, एल्कोहल है, सॉरी कल पढ़ा था, एल्कोहल है। और एल्कोहल किससे रिएक्शन कर, अ, एल्कोहल क्या दे रहा है, एल्कोहल आपका एल्डिहाइड बना रहा है। एल्कोहल क्या बना रहा है, एल्डिहाइड बना रहा है by the transfer of hydride ion to N A plus. ये एन ए प्लस को हाइड्राइड आयन देके ये बना रहा है, एल्डिहाइड बना रहा है। तो कौन सा रिएक्शन था ये, ये आ, ओ सॉरी, कौन सा एंजाइम था, वो था आपका एल्डिहाइड ऑक्सीडेज एंजाइम। ये आपने कल पढ़ा था, ठीक है ना। क्या हो रहा है इसमें, फिर से देखो, एल्कोहल का एल्डिहाइड में कन्वर्जन है by the transfer of hydride ion to N A D plus. Okay, next one is aldehyde का एसिटिक, एसिटल्डिहाइड का एसिटिक एसिड में कन्वर्जन, ये तो हमने आज ही पढ़ा है। एल्डिहाइड का, ओ सॉरी उल्टा हो गया, उल्टा हो गया, ये जो आपका था ये वाला, आपका हाइड्राइड ट्रांसफर हो रहा है, आपने कल पढ़ा था एल ए डी एच, ये तो आपने आज पढ़ा एल डी एच, ठीक है, L A D H, sorry sorry, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट वाला। नेक्स्ट है आपका एसिटल्डिहाइड का एसिटिक एसिड में कन्वर्जन, ये तो आज आ, आ, आज आपने आज ही पढ़ा है, क्या था, aldehyde oxidase enzyme, got it. Okay, next वाला देख लेते हैं हम। नेक्स्ट वाला क्या है, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो ध्यान से, ध्यान से देखो इसमें क्या है। पहले वाले में अगर आप पूरे को छोड़ के, पूरा तो सेम है, ये सब कुछ सेम है, ठीक है ना, बस थोड़ा सा यहाँ पे कन्वर्जन आया है और यहाँ पे कन्वर्जन आया है, ठीक है ना। ये तो देखो अगर इसमें आप देखो तो यहाँ से एच ओ एच में कन्वर्ट हो रहा है, मीन्स ऑक्सीडेशन हुआ है, और यहाँ पे एल्डिहाइड एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हुआ है, एसिटल्डिहाइड एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है। कौन करता है, आज ही पढ़ाया आपने, क्या लिखोगे इसमें बताओ, एल्डिहाइड ऑक्सीजनेज एंजाइम था, ठीक है ना। दूसरा, लेकिन दूसरा यहाँ पे ये ऑप्शन ही नहीं है, वो ऑप्शन तो आपने उससे मिला लिया। आपका एक ऑप्शन बताया साइटोक्रोम पी चार सौ पचास, इसका तो यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे ये, ये कौन सा बॉन्ड है, सी एच बॉन्ड है। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये कौन सा बॉन्ड है आपका, सी एच बॉन्ड है, और सी एच बॉन्ड में मैंने ओ का इंसर्शन किया, किसका इंसर्शन किया, ओ का। कौन करता है सी एच बॉन्ड में ओ का insertion, that is your cytochrome P चार सौ पचास। आप कंफ्यूज मत होना, कंफ्यूज मत होना। देखो ऊपर वाले में सीधा एसिटिल, ऊपर वाले में सीधा एसिटल्डिहाइड से एसिटिक एसिड, ये तो हंड्रेड परसेंट एल्डिहाइड से ऑक्सीडेज है। बचा क्या, पी साइटोक्रोम पी चार सौ पचास, कौन क्या करेगा, ये ऊपर वाली रिएक्शन तो ये कर नहीं सकता, ये क्या करेगा, नीचे वाली रिएक्शन करेगा। वैसे ऊपर वाली भी ठीक है, ऊपर वाली में भी कोई नहीं है, यहाँ पे भी सी एच में इन्वर इंसर्शन हो रहा है ऑक्सीजन का, ठीक है ना। लेकिन आपको इससे हंड्रेड परसेंट पता लग रहा है कि सी एच बॉन्ड में किसका इंसर्शन हो रहा है, ओ का इंसर्शन हो रहा है। कौन करता है ऐसा, ऐसा करता है साइटोक्रोम पी चार सौ पचास। Got it. सो ये क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है ना, पूछा जा सकता है। आए यहाँ तक समझ में। ओके, आपका नेक्स्ट जो मेटलो एंजाइम है that is your vitamin B twelve. क्या है वो, विटामिन बी ट्वेल्व। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इसके लिए आप पहले एक रिंग पढ़ लेते हो, that is your corrin ring. देखो जी, आपने इस पहले आपने पोरफायरिन रिंग पढ़ी थी, वो अब तक यूज हुई है। अब नेक्स्ट रिंग है आपकी कोरिन रिंग, इस ये यूज होगी। ऐसी एक नेक्स्ट रिंग क्लोरीन रिंग आएगी, वो आपका फोटोसिंथेसिस में यूज होगी, वो बाद में पढ़ेंगे। अभी हम ये रिंग देख लेते हैं, कोरिन रिंग। होता क्या है कोरिन रिंग में, ध्यान से देखो। ये जनरली आपने जो पोरफायरिन रिंग पढ़ी थी सेम रिंग है, बट क्या हो रहा है <coughs> इसमें एक ब्रिज यहाँ पे, यहाँ पे जो आपका कोरिन रिंग में ये सी एच ब्रिज था, यहाँ पे जो ब्रिज था वो ब्रिज मैंने रिमूव कर दिया है और उसकी जगह यहाँ पे एक बॉन्ड डायरेक्टली बॉन्ड अटैच कर दिया है। तो इसमें क्या होता है, एक ब्रिज यहाँ से गायब होता है और सिंपली क्या होता है आपका, यहाँ पे इन दोनों रिंग को डायरेक्ट जोड़ लिया जाता है और सब जगह C H C H C H units हैं, ओके ना। तो वो अगर मैं देखूँ जो मेरी पोरफायरिन रिंग थी वो क्या थी, सिमेट्रिकल रिंग थी, लेकिन ये रिंग कैसी है, लेस सिमेट्रिक, इसकी जो सिमेट्री है वो घट गई है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे सब जगह सेम है लेकिन यहाँ पे डिफरेंट आ गया, तो ये आपकी सिमेट्री चेंज हो गई। तो मैं कहूँगा ये कैसा है, लेस सिमेट्रिक है। कैसा है, लेस सिमेट्रिक। ओके, नेक्स्ट चीज़ आप देख रहे होंगे उसमें आपके 11 क्या थे, हाइड्रोजन बॉन्ड, वो सॉरी पाई बॉन्ड थे, 11 पाई बॉन्ड थे अगर, लेकिन यहाँ पे अगर आप पाई बॉन्ड गिनो तो कितने पाई बॉन्ड है, 1 2 3 4 4, एक यहाँ पे है, सॉरी 5 एंड 6, तो 6 पाई बॉन्ड है। देखो 1 2 3 4 5 6, there are 6 pi bonds, लेकिन वहाँ पे कितने पाई बॉन्ड्स थे, वहाँ पे आपके 11 पाई बॉन्ड, मीन्स आपका जो कॉन्जुगेशन है वो भी घट रहा है, या आप कहते हो जो अनसेचुरेशन है वो भी कम हो रहा है। तो this is less unsaturated, okay, less unsaturated और less symmetric corrin ring, got it, okay. अगर आपने अब देखा कितने पाई बॉन्ड है, 6 पाई बॉन्ड है, 6 पाई बॉन्ड है तो 12 इलेक्ट्रॉन होंगे, 12 पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है ना। 12 पाई इलेक्ट्रॉन को क्या आप फोर एन प्लस टू में फिट कर सकते हो? नहीं कर सकते, ये तो four N rule, four N pi rule को फॉलो कर रहा है। तो this is not a aromatic compound. जैसे कि आपका पोरफायरिन रिंग जो एरोमेटिक कंपाउंड था, ये एरोमेटिक कंपाउंड नहीं है, ठीक है ना। देखो वही, उम, ये कह रहा है when one, when, sorry, when one bridge carbon atom between two pyrrole ring is missing from porphyrin ring, then the obtained ring is called corrin ring. Okay, second one is ring, this ring is less unsymmetrical and less unsaturated. यहाँ पे आप लिखोगे less symmetrical, means this is unsymmetric ना, so less symmetrical and less unsaturated, got it. So ये था आपका <clears throat> structure of vitamin B twelve. इससे आगे हम देख लेते हैं क्या कंप्लीट स्ट्रक्चर, हम स्ट्रक्चर इसका बना के देख लेते हैं क्या होता है बी ट्वेल्व का स्ट्रक्चर। तो देखो इसमें ये, ये आपका कोरिन का स्ट्रक्चर था ना, अब आप विटामिन बी ट्वेल्व का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। देखो आपका ये कोरिन रिंग है, कोरिन रिंग के अंदर जो मैंने मेटल यहाँ पे रखी है वो मेटल कौन सी है, कोबाल्ट मेटल है। जैसे कि आपने हीम, हीम ग्रुप में पढ़ा था कौन सी मेटल थी, मायोग्लोबिन वगैरह में कौन सी मेटल थी, आपका एफी मेटल था। यहाँ पे कोबाल्ट मेटल है और वो कौन सी स्टेट में, प्लस थ्री स्टेट में, यानी कि यहाँ पे कोबाल्ट प्लस थ्री प्रेजेंट है कोरिन रिंग के <coughs> सॉरी कोरिन रिंग के अंदर। Got it. <coughs> अब इसका जो ये फिफ्थ पोजीशन है इससे जुड़ा है हिस्टिडीन, और जो आपका सिक्स पोजीशन है यहाँ पे आप लेट से एक्स ठीक है ना, एक्स मान लो इन जनरल। अगर आपका एक्स सी एन हो जाए, एक्स क्या हो जाए, सी एन, अगर यहाँ पे मैं सी एन जोड़ दूँ, जैसे कि यहाँ पे आपका क्या जुड़ा है, सी एन जुड़ा है, तो ये आपका जो होगा वो कहलाएगा vitamin B twelve, and that is, that is also called cobalamin. क्या, sign, sorry, cyanocobalamin. This is your cobalamin and this is cyano group, so this is called cyanocobalamin. So depend on this X group the name of this compound will change और this type compound will change. Let's अगर यहाँ पे सी एन ग्रुप है तो cyanocobalamin, that is your vitamin B twelve. अगर यहाँ पे वाटर होता है एक्स की जगह तो that is your aqua cobalamin. अगर यहाँ पे मिथाइल ग्रुप होता है that is your methyl cobalamin. अगर यहाँ पे एडिनोसाइल ग्रुप हो, ये आगे हम पढ़ने वाले हैं, हम्म, एडिनोसाइल वाला, अगर यहाँ पे एडिनोसाइल ग्रुप हो so that is your coenzyme B twelve, that is your coenzyme B twelve. Got it? Okay, so ये होगा आपका कोएंजाइम बी ट्वेल्व। एंड जो कोएंजाइम बी ट्वेल्व होता है वो जनरली आपका एक नेचुरल ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। ये क्वेश्चन ऑर्गेनोमेटेलिक में पूछा जा सकता है, यहाँ पे भी जैसे ये पूछा भी गया एक बार कि <clears throat> को एन कि इनमें से, जैसे कि एक बार पूछा गया 2017 में I think पूछा गया है कि कुछ कंपाउंड दे दिए थे वहाँ पे, तो उनमें पूछ लिया था कि इनमें से ऑर्गेनिक, <clears throat> वो सॉरी नेचुरल ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड कौन सा है, तो that is your coenzyme B twelve. कभी कभी वो, ए, कोबालामिन को भी नेचुरल ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड कह देता है। गॉट it, यहाँ तक समझ में आया? ओके, सो दैट्स, जैसे कि देखो यहाँ पे लिखा है आपका it is a natural organometallic complex, ठीक है ना। को अब यहाँ पे कोबाल्ट थर्ड है, cobalt third present with C N group, low spin complex. देखो cobalt third low spin, cobalt third low spin में, कोबाल्ट थर्ड क्या होता है आपका डी सिक्स होता है। डी सिक्स और लो स्पिन में होगा तो टी टू जी सिक्स और ई जी जीरो होगा, जैसे कि यहाँ पे लिखा भी है this is your T two G six E G zero. T two G में पूरा सिक्स फिल है, मीन्स एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, so this is diamagnetic complex and E S R inactive complex. Got it? Okay. अब अगर हम बात करें इसके कलर की, तो इसका जो कलर होता है वो कैसा होता है आपका, रेड कलर होता है। कैसा कलर होता है इसका, सॉरी कैसा कलर होता है इसका, रेड कलर होता है। और मैंने बताया यहाँ पे जो कंपाउंड में जो कलर्स होता है वो किसके कारण होता है, pi to pi star intraligand, interligand transition. तो कौन सा ट्रांजिशन के कारण होगा, pi to pi star. Okay, mostly pi to pi star ही होता है। Four position occupied by an atom of corrin ring, चार position an atom of corrin ring से अटैच होगी। जैसे कि आपने चार एन, एक एन यहाँ पे, एक एन यहाँ पे, एक यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये ऐसे जुड़ा था, और यहाँ पे आपका कोबाल्ट थर्ड था, यही तो था। यहाँ पे आपका सी एन था, यहाँ पे आपका सिस्टीन हिस्टिडीन था, ठीक है ना, यही तो पढ़ा था आपने। तो चार पोजीशन जो है किससे ऑक्यूपाई है आपकी, एन एटम से ऑक्यूपाई है and one by C N group and another one by histidine, means fifth position histidine, six position cyano group और फर्स्ट टू फोर्थ पोजीशन आपकी nitrogen atom of corrin ring. Okay, अब इसमें हम थोड़ा देख लेते हैं आपकी इसकी जो ऑक्सीडी, ऑक्सीडाइज फॉर्म है एंड इसकी जो रिड्यूस फॉर्म है। अगर मैं को, आ, कोबालामिन की बात करूं तो कोबालामिन में ये जो है आपका कोबाल्ट थर्ड है, क्या है, कोबाल्ट थर्ड है। तो इसका इस, क्या होता है डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन, और आपने पढ़ा था लो स्पिन डायमैग्नेटिक, वो सब पढ़ा था। इसका कलर कैसा होता है, रेड कलर होता है, ये सब आपने पढ़ा था। अगर मैं क्या करूं, इस पर एक इलेक्ट्रॉन डाल दूं, कितना इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन मैं इसमें डाल रहा हूं, तो ये क्या बनेगा, यहाँ पे प्लस थ्री से स्टेट क्या हो जाएगी, प्लस टू हो जाएगी, and that is cobalt plus two is your D seven, D seven होगा। तो डी सेवन कैसा होगा, आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, तो this is paramagnetic, this is paramagnetic and E S R active and the colour, colour of this compound is brown colour. Okay, and this is called reduce state, क्योंकि मैंने क्या किया, इसका एक बार रिडक्शन किया। ओके, अगर मैं एक बार और इलेक्ट्रॉन डाल दूं तो कॉपर फर्स्ट मिलेगा and this is called super reduced state. Reduce को भी रिड्यूस किया तो that is called super reduce state. Okay, D eight configuration होगा, डी एट क्या होगा, T two G six and E G two. So E G में टू है, ई जी में टू है तो this is also have unpaired electron, unpaired electron होंगे तो ये आपका कैसा होगा, पारामैग्नेटिक होगा और ई एस आर एक्टिव होगा। गॉट it, समझ में आया यहाँ तक? ओके ओके, अब इसके यूजेस क्या होते हैं, हम यूजेस देख लेते हैं। देखो जैसा कि पहला यूज़ है इसका विटामिन बी ट्वेल्व और you can say cobalamin conversion of O, O H to O H, यानी कि ये क्या करता है, ये आपका एल्कोहल को, को ग्रुप को हटाता है और वहाँ पे एच जोड़ देता है। मीन्स ये एल्कोहल से एल्कोहल के रिडक्शन को, एल्कोहल का रिडक्शन टू एच, ये उसे क्या करता है, कैटलाइज करता है। मीन्स अगर मैं कोई भी कंपाउंड ले रहा हूँ, that is let's say C H three O H, ये मेरे पास कंपाउंड है, मैं कोबालामिन इसमें डाल रहा हूँ तो ये क्या बना लेगा, that, that will make C H four. Okay, इस ओ एच ग्रुप को हटा देगा और इसकी जगह एक एच लगा देगा, सी एच फोर बन जाएगा। देखो यहाँ पे सी एच थ्री ओ एच है, this is your methanol, vitamin B twelve की प्रेजेंस में क्या बना लिया, C H four, methane gas बना ली। So this is a important metalloenzyme. ये आर एन ए के डी एन ए में कन्वर्जन को भी कैटलाइज करता है। क्या करता है, आर एन ए के डी एन ए में कन्वर्जन को भी कैटलाइज करता है। Deficiency of vitamin B twelve causes anaemia. Okay, and neurological disorder, और हमारे अंदर कुछ न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स भी आ जाते हैं इसकी deficiency. So this is a important compound for our body also. So ये चीज़ आप याद रखोगे यहाँ पर। ओके, आया समझे? ओके, अब मैंने देखा था कि अगर मैं उस कोरिन रिंग में, जो मेरी कोरिन रिंग थी, अगर उस कोरिन रिंग में, अम, एडोनोसाइल, एडिनोसाइल क्या डाल दूँ, ग्रुप डाल दूँ सी एन की जगह, यहाँ पे एक्स की जगह एडिनोसाइल ग्रुप डाल दूँ, तो that is your coenzyme B twelve, that is your coenzyme B twelve. तो नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं your coenzyme B twelve. So देखो कोएंजाइम बी ट्वेल्व में क्या होगा, वही सी एन जहाँ पे एक्स था, एक्स में क्या जाएगा आपका, एक्स क्या हो जाएगा यहाँ पे एडिनोसाइल हो जाएगा, और यहाँ पे आपका फिफ्थ पे हिस्टाडीन होगा, सेम थिंग कोबोल्ट थर्ड होगा। So this is your coenzyme B twelve. Okay, so what is the structure of, uh, adenosyl? तो this is the structure of adenosyl, देख लेना। विटामिन बी ट्वेल्व को मुझे अगर कोएंजाइम बी ट्वेल्व में कन्वर्ट करना है तो आपका ए टी पी से रिएक्शन करा दूंगा, क्या बन जाएगा, टी पी पी बन जाएगा और साइनो ग्रुप बाहर निकल जाएगा। Okay, coenzyme B twelve is associated with many biochemical reactions. Conversion of methyl coenzyme A to succinyl coenzyme, देखो ये भी आपका इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, कई बार पूछ चुका है कि conversion of methyl coenzyme A to succinyl coenzyme A, इसको भी कौन कैटलाइज करता है, आपका कोएंजाइम बी ट्वेल्व करता है। ओके, जैसे कि आपका आइसोमराइजेशन ऑफ डिकार्बोक्सिलिक एसिड है, डिकार्बोक्सि-, डाइकार्बोक्सिलिक एसिड में जैसे कि आपका ग्लूटामिक एसिड है, into beta methyl aspartic acid में इसका कन्वर्जन है, इसे भी आपका ये कैटलाइज करेगा, ठीक है ना। Dismutation of vicinal diol to corresponding aldehyde, यानी कि विसिनल डायोल को करस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड में क्या करता है, कन्वर्जन, अ, कन्वर्जन को कैटलाइज करता है। यहाँ पे आप ध्यान से देखो, ये आपका विसिनल है क्योंकि दोनों साइड वाले कार्बन पे दो ओ एच जुड़े हैं, तो ये आपका विसिनल डायोल है। विसिनल डायोल को करस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड में क्या कर रहा है, कन्वर्ट कर रहा है। देखो करस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड कैसे कह सकते हैं, दो कार्बन है तो यहाँ पे भी आपके दो कार्बन है, ठीक है ना, एल्डिहाइड में, तो इसमें इसका कन्वर्जन करता है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ये आपको दे दिया है, प्रोपेन वन टू डायोल को किसमें कन्वर्ट कर रहा है, प्रोपेन एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है ना, कर लोगे। ओके, नेक्स्ट है आपका methylation of homocysteine to methanoic acid, means homocysteine को किसमें कन्वर्ट, कन्वर्जन को कैटलाइज करता है, मिथेनोइक एसिड में जो कन्वर्जन होता है उसे ये कैटलाइज करता है। तो यहाँ तक समझ में आया, ओके, इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, नेक्स्ट है आपका थर्टीन मेटल एंजाइम जो है वो है आपका सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज एंजाइम। भाई साहब इससे क्वेश्चन वो बहुत पूछ चुका है, जैसे 2016-17 में उसने क्वेश्चन पूछा था सोड से, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे दो टाइप के आपके सोड प्रेजेंट होते हैं, दो कितने टाइप के सोड प्रेजेंट होते हैं, दो टाइप के सोड प्रेजेंट होते हैं। First is your copper zinc sod, first one is copper zinc sod and second one is manganese sod. Means एक सोड में तो आपका कॉपर और जिंक प्रेजेंट होता है, दूसरे सोड में आपका एम एन प्रेजेंट होता है। अब जो आपका कॉपर जिंक वाला सोड है वो किस में मिलता है, यूकैरियोटिक्स में मिलता है, that is your human being में मिलता है। और जो आपका एम एन वाला सोड है, मैग्नीज वाला सोड है और एफ ई वाला सोड है या मैग्नीज या आयरन वाला सोड है, ये जो दोनों सोड होते हैं प्रोकैरियोटोज में पाए जाते हैं, that is your bacteria. तो उसने क्वेश्चन बस यहीं से पूछा था कि कॉपर जिंक वाला यूकैरियोटोज में मिलता है, प्रोकैरियोटोज में, तो वो आपका यूकैरियोटोज में मिलता है। और मैग्नीशियम और आयरन वाला कहाँ पे मिलता है, प्रोकैरियोटोज यानी कि बैक्टीरियाज वगैरह में मिलता है। देखो जी, अब अगर मेरी बॉडी में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो वो ऑक्सीजन के रिडक्शन से सल्फ, सल्फर ऑक्साइड बनता है। ऑक्सीजन के रिडक्शन से क्या बनता है, सॉरी सुपर ऑक्साइड बनता है। फिर से सुनो, ऑक्सीजन का अगर मैं रिडक्शन कर रहा हूँ तो उससे क्या बनता है, सुपर ऑक्साइड बनता है। जो सुपर ऑक्साइड होता है उसमें एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होता है, वो लिविंग सिस्टम्स के लिए हार्मफुल होता है। फिर से देखो, ऑक्सीजन का मैंने क्या किया, रिडक्शन किया, टू इलेक्ट्रॉन डाले, रिडक्शन किया, इसमें एक इलेक्ट्रॉन फालतू है तो that is your super oxide. और जो ये सुपर ऑक्साइड होता है ये लिविंग थिंग्स, जो लिविंग थिंग्स होती है, जो लिविंग सिस्टम होते हैं उनकी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होता है। तो आपका जो ये सोड है, सोड क्या करता है, इस कन्वर्जन को रोकता है। वो क्या कर देता है, वो जनरली जो आपका ये ओ टू माइनस है, ये इसमें इसका क्या कर देता है, रिडक्शन करके क्या बना देता है, एच टू ओ टू में इसे कन्वर्ट कर देता है, and that is not harmful for our body. So ये कन्वर्ट, ये इंपॉर्टेंट यूज़ था किसका, सोड का। आया तक समझे? ओके, अब हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। पहला आपका copper zinc sulphur oxide dismutase enzyme, यानी कि that is your copper zinc SOD, किसमें मिलता है, ह्यूमन बॉडीज यूकैरियोटोज में मिलता है। इसे हम ध्यान से देख लेते हैं क्या होता है इसमें। देखो कॉपर मेटल होगी, कॉपर टू और जिंक टू होगा। मैंने बताया था आपको जो जिंक होता है वो हमेशा टेट्राहेड्रल फॉर्म में होता है, तो ये जो जिंक वाला होगा ये कंप्लीटली टेट्राहेड्रल होगा, तो ये टेट्राहेड्रल शेप में पाया जाता है। इससे दो हिस्टिडीन जुड़े हुए हैं, एक एस्पार्टिक एसिड जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। एस्पार्टिक जो आपका ओ टू एटम है वो एस्पार्टिक एसिड से जुड़ता है, ठीक है ना। फिर ये इस रिंग के द्वारा दूसरा कॉपर मेटल जुड़ा हुआ है, उसमें एक वाटर है, तीन आपके हिस्टिडीन जुड़े हुए हैं। ये कंप्लीट स्ट्रक्चर किसका है, कॉपर जिंक सोड का है। Got it? Okay, यहाँ तक आपका समझ में आया जो जो मैंने अब तक आपको बताया, तो ये सब आपके इंपॉर्टेंट थे। इसमें हम आपके लास्ट टॉपिक की ओर चलते हैं, कुछ मिसलिनियस एंजाइम्स, यानी कि जो मैंने एंजाइम्स पढ़े डिटेल्स में उससे अलग कुछ एंजाइम्स हैं जो आपके पूछ लिए जा सकते हैं, जैसे कि आपका यूरेज एक बार पूछा जा चुका है, तो ये एंजाइम्स हम देख लेते हैं। पहला एंजाइम है आपका यूरेज। क्या है पहला एंजाइम? यूरेज है। यूरेज जनरली होता क्या है, ध्यान से सुनो। यूरेज जो है यूरिया का अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड में जो कन्वर्जन होता है, यानी कि जो hydrolysis of urea into N H three ammonia and C O two होता है, ये उसे क्या करता है, कैटलाइज करता है। और इसमें जो मेटल होती है, इनकी मेटल्स याद रखना, इसमें मेटल निकल होती है और यूज याद रखना, बस इनके यूज और मेटल याद रखना। तो कैसे कन्वर्जन करेगा, देखो जी, यहाँ पे आपका यूरिया है, यूरिया क्या होता है, N H two C O N H two, ये आपका यूरिया होता है। In the presence of urease क्या करेगा ये, इसे सी ओ टू में बदल देगा प्लस एन एच थ्री में बदल देगा, ठीक है ना। यहाँ पे टू एन एच थ्री हो जाएँगे प्लस सी ओ टू, और हाइड्रोलाइसिस करेगा तो वाटर की प्रेजेंस में। तो ये आपका कन्वर्जन को क्या, क्या करता है, ये कैटलाइज करता है। कौन, यूरेज, इंपॉर्टेंट है, ओके, हो जाएगा। नेक्स्ट वाला है आर्जिनेज। आर्जिनेज क्या करता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर का काम करता है। जैसे कि आपने ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़े थे, ऐसे ही आप आगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़ोगे नेक्स्ट क्लास में। तो ये आर्जिनेज होता है, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर का काम करता है, और इसमें जो मेटल होती है वो कौन सी होती है, मैग्नीज होती है। नेक्स्ट है आपका एमिनोपेप्टाइडेज। एमिनोपेप्टाइडेज क्या करता है, ये आपका जो एमिनो एसिड का जो क्लीवेज होता है ये उस रिएक्शन को कैटलाइज करता है, यानी कि, अ, it catalyse the convert, it catalyse the cleavage of amino acid, okay, and the metal are present in it is, uh, are manganese and manganese and magnesium. तो मैग्नीज प्रेजेंट हो सकता है और मैग्नीशियम इसमें प्रेजेंट हो सकता है। Okay, fourth one is your amine oxidase. Okay, what is amine? That is amino oxidase. This is amine oxidase. Amine oxidase क्या करता है, ये जो आपके एमाइन होते हैं, एमाइन का एल्डिहाइड में जो कन्वर्जन होता है, एमाइन का एल्डिहाइड में कन्वर्जन जो होता है उसे कैटलाइज करता है। मेटल इसमें कॉपर होती है। इससे आगे आपका हाइड्रोजनेज, ये क्या करता है, एच टू का ऑक्सीडेशन जो होता है, एच टू के ऑक्सीडेशन को कैटलाइज करता है। एच टू का ऑक्सीडेशन इन वाटर, उसे क्या करेगा, ये कैटलाइज करेगा, और जो इसमें मेटल होगी वो क्या होगी, आयरन होगी। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका glucose oxidase. So glucose oxidase generally होता क्या है, ये आपका नॉन ब्लू प्रोटीन भी कहलाता है। क्या कहलाता है, नॉन ब्लू प्रोटीन। ओके, इसमें क्या होता है आपका, ये भी आप आगे पढ़ोगे, नॉन ब्लू प्रोटीन्स और ब्लू प्रोटीन्स, ठीक है ना। इसमें जो मेटल होता है वो कौन होता है, कॉपर होता है, और ये आपका क्या करता है, oxidise primary alcohol by oxygen with the use of oxygen to aldehyde. Means primary alcohol का एल्डिहाइड में जो कन्वर्जन है with the help of O two, that is your glucose oxidase. Means glucose oxidase क्या करता है, आपका जो अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल है, उसका एल्डिहाइड में कन्वर्जन को कैटलाइज करता है। तो that's it, ये हमारा आज का सिलेबस था, ये आपका फा-, फिफ्थ क्लास था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो प्लीज़ इन्हें याद रखना, और अगर जो भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, you are free for comment. और हमारा जो नेक्स्ट क्लास होगा, नेक्स्ट क्लास में हम आपके इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र सिस्टम पढ़ेंगे। Electron transport transfer systems are most important, उसमें आप आयरन सल्फर प्रोटीन पढ़ोगे जिसमें आपका रोबेडॉक्सिन होगा, फेरेडॉक्सिन होगा और रिस्की प्रोटीन होगा। रिस्की प्रोटीन से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना, इससे क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इसलिए गाइज मैं आपको कह रहा हूँ कि ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना। साइटोक्रोम फिर हम पढ़ेंगे, फिर कॉपर ब्लू प्रोटीन्स पढ़ेंगे, जैसे कि हमने नॉन ब्लू प्रोटीन पढ़ा था, नॉन ब्लू प्रोटीन पढ़ेंगे और कॉपर ब्लू प्रोटीन्स हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। जो आपका आयरन सल्फर प्रोटीन है, इनसे भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। फिर हम मेटल स्टोरेज सिस्टम्स पढ़ेंगे, ठीक है ना। फिर हम नाइट्रोजन फिक्सेशन पढ़ेंगे, नाइट्रोजन फिक्सेशन के बाद में हम आपका फोटो सिंथेसिस पढ़ेंगे और लास्ट में हम आपके ट्रेस एलिमेंट्स पढ़ेंगे, यानी कि हमारी बॉडी में जो एलिमेंट्स, तो कुछ एलिमेंट्स ऐसे एलिमेंट्स, असेंशियल एलिमेंट्स होते हैं जिनकी ज़रूरत होती है बहुत ही ट्रेस अमाउंट में, छोटे अमाउंट में, तो वो हम पढ़ेंगे, जैसे कि आयरन वगैरह ये सब है, मैग्नीज, निकल ये सब है, तो हम वो पढ़ेंगे। तो आज के लिए bye bye, thanks for watching and please like, share and subscribe.